आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं jssc cgl के लिए साइंस की कौन सी बुक आपके लिए अच्छी रहने वाली है। आप यदि jssc cgl तैयारी नहीं भी कर रहे हैं तो भी हम आज रिव्यू करने वाले हैं कौन कौन सी बुक मैं आपको दिखाना चाहूँगा। पहली बुक है क्राउन पब्लिकेशन की जनरल साइंस की बुक, इस पर हम बात करेंगे। जो दूसरी बुक है वो ल्यूसेंट की बुक है, आप यहाँ पे जनरल साइंस की देख पा रहे हैं, इस पर बात करेंगे। तीसरी बुक है ल्यूसेंट की, जो आपको सब सारे सब्जेक्ट इसमें मिलते हैं, इस पर बात करेंगे। ये इंग्लिश मीडियम की इस प्रकार की आती है और आपके पास यदि हिंदी मीडियम की होगी तो इस प्रकार की आती है, इस पर भी बात करेंगे। साथ ही साथ जो चौथी बुक है हमारी, लास्ट जो बुक है वो है हमारी जीएस पॉइंटर Ghatna chakra की, इस पे बात करेंगे कि कौन सी बुक आपकी अच्छी रहने वाली है किसी भी एग्जाम के लिए। स्पेशली हमारा फोकस jssc cgl पर रहने वाला है। तो चलिए रिव्यू को स्टार्ट करते हैं। तो पहली बुक हम यहाँ पे देखने वाले हैं ल्यूसेंट की, आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। और जनरल साइंस की ये बुक आती है जिसमें आपको सिर्फ साइंस मिलेगा, इंग्लिश हिंदी दोनों मीडियम की ये बुक आती है। और यहाँ पे यदि हम बात करें तो मैं आपको दिखाना चाहूँगा इसकी जो प्राइस है कुछ ये लिखी हुई है 250। हालांकि मार्केट में आपको इसमें डिस्काउंट मिलेगा, जो भी मिलेगा आप देख लीजिएगा। इसकी सारी जो बुक है उसके लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप जाके परचेज कर सकते हैं। अमेजन की मैं लिंक दे देने वाला हूँ। अब यहाँ पे देखिए, सबसे पहले इसकी आप पूरी कंटेंट देख लीजिए। फिजिक्स से स्टार्ट होता है, उसके बाद साइंस एंड टेक्नोलॉजी में आपको इसमें मिल जाता है, जो अन्य बुक में आपको नहीं मिलेगा, जो मैं यहाँ पे बात करूँगा टेक्नोलॉजी वाला पोर्शन नहीं मिलता है, बट यहाँ पे कौन सी बुक आपके लिए अच्छी रहेगी वो आपको मैं आगे बताने वाला हूँ। उसके बाद केमिस्ट्री मिलती है, फिर बायोलॉजी मिल जाती है, ठीक है। तो इसमें तीनों पोर्शन मिलेंगे। इसमें बेसिकली क्या है कि इसमें आपको सबसे पहले क्या मिलता है, तो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं पूरी थ्योरी इस प्रकार से लिखी गई है, ठीक है। और यहाँ पे थ्योरी लिखने के बाद क्या होगा कि हम देखेंगे कि इसमें आपको कुछ चैप्टर में एमसीक्यू भी दिख जाती है, ठीक है। तो एमसीक्यू भी आपको इसमें देखने को मिलती है। तो जैसे फिजिक्स का पोर्शन ख़त्म हो रहा है, हालांकि एमसीक्यू की संख्या कम है, जैसा कि आप फिजिक्स में देख पा रहे हैं कि इसमें आपकी 513 एमसीक्यू है, ठीक है। इस प्रकार से आप फिर साइंस टेक्नोलॉजी स्टार्ट करेंगे, इस प्रकार से इसकी पूरी जो है दी गई है। अब आपने पेज की क्वालिटी देख लिया, थोड़ा सा पढ़ने में थोड़ा सा जो है उतना अच्छा क्वालिटी नहीं है इस बुक की। अब हम लोग चलेंगे नेक्स्ट बुक की ओर और हम लोग बाद में रिव्यू करेंगे। फिर ल्यूसेंट की दूसरी बुक हम यहाँ पे बात करेंगे और ये जनरल नॉलेज की बुक आती है, ठीक है, जिसमें आपको हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी से लेकर आपको इकोनॉमिक्स, साथ ही साथ यहाँ पे आपको बायोलॉजी भी मिलता है, कंप्यूटर भी मिलता है, फिजिक्स, केमिस्ट्री भी इसमें मिल जाता है, ठीक है। तो आपको ये ऑल इन ऑल बुक है, बुक है यदि आपके पास है तो अच्छी बात है। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं। तो हम बेसिकली बात करने वाले हैं साइंस की, चूँकि हमारा साइंस का पोर्शन मजबूत होना चाहिए, स्पेशली जैसे सीजल की हम बात यदि करें तो। तो यहाँ पे फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी तीनों ही मिलेगा। फिजिक्स है दो सौ सत्तावन पेज में, हम चलेंगे दो सौ सत्तावन पेज में और देखेंगे आखिर दो सौ सत्तावन पेज में क्या है। तो चलिए हम लोग दो सौ सत्तावन चलेंगे, फिर मैं आपको जूम करके दिखाऊंगा क्या है इसमें। तो यूनिट डायमेंशन से स्टार्ट करा गया है, ठीक है, और इस प्रकार से आपको यहाँ पे दिया गया है। मैं आपको फिर बायोलॉजी दिखाना चाहूँगा क्योंकि बायोलॉजी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पोर्शन है और बायोलॉजी जो है बहुत सारे बुक में अच्छे से दिया नहीं रहता, तो इसमें कैसे दिया है मैं आपको दिखाना चाहूँगा। तो बायोलॉजी आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, शुरुआत करा गया है, कुछ इस प्रकार से बायोलॉजी दिया गया है, उसको बताया गया व्हाट इज़ बायोलॉजी, फिर बोटनी, जूलॉजी, इस प्रकार से फिर जो टर्मिनोलॉजी होती है वो दी गई है, ठीक है, इस प्रकार से ये दी गई है। तो ये बुक हो गई आपकी ये वाली, ठीक है। अब हम लोग चलते हैं जीएस पॉइंटर की और Ghatna chakra वाली बुक। और Ghatna chakra की हम बात करें तो इसमें आपको जीएस पॉइंटर, इसमें हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इसमें सब सारी सब्जेक्ट ही इसमें रहता है, ठीक है। इसमें आपको जो है फिजिक्स का थोड़ा बहुत मिलता है, सामान्य विज्ञान देख पा रहे हैं, तो इसमें आपको इस प्रकार से पॉइंट करके पॉइंटर जो है वन लाइनर टाइप का इस प्रकार से दिया गया है, जिसमें आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी जो है आपको दिया रहेगा। तो ये बहुत अच्छी बुक मैं आपको इस एग्जाम के लिए नहीं बोलूँगा, तो इसको तो आप साइड ही कर दीजिए, ठीक है। अब बढ़ते हैं क्राउन की ओर। क्राउन आप देख पा रहे हैं, इसमें एनसीईआरटी की पूरी समरी है क्लास सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक, ठीक है, रितेश कुमार ने लिखी है। अब यहाँ पे यदि हम बात करें आगे तो इसकी जो प्राइस है वो 425 यहाँ लिखा गया है, हालांकि इसकी क्या प्राइस होगी आप जाके चेक कर लीजिएगा, मैं इसके लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, ठीक है। अब यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि इसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी जो है ये आपको सारे यहाँ पे मिलते हैं, इसमें सिर्फ साइंस टेक्नोलॉजी नहीं मिलता इस बुक में, ये इसकी कमी है। हालांकि साइंस टेक्नोलॉजी सब एग्जाम में नहीं पूछा जाता, ठीक है, आपको कम ही एग्जाम में वो पूछा जाता है। आप यहाँ पे देख पा रहे हैं ये पूरे इसके इंडेक्स हैं, ठीक है। अब मैं आपको सीधे लिए चलूँगा कि इसका जो बायोलॉजी पोर्शन चूँकि मैंने दिखाया था, तो इसका बायोलॉजी से मैं स्टार्ट करता हूँ और दिखाता हूँ मैं कि इसकी क्वालिटी कैसी है, पेज की क्वालिटी भी। देखिए सबसे पहले बात करें तो इसको बायोलॉजी से यहाँ से स्टार्ट किया गया है, ठीक है। उसके बाद इसमें आपको फाउंडर क्या है, जैसे ब्रांच क्या, बायोलॉजी के कौन फादर हैं, अरिस्टोटल हैं, जूलॉजी का फादर कौन है, अरिस्टोटल, इस प्रकार से ये पूरी कंटेंट यहाँ पे दी गई है, ठीक है। इस बुक में आपको जो है एमसीक्यू जो है वो देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है, इस बुक में। बट इस बुक की खासियत मैं बताना चाहूँगा, इस बुक में यह है कि आपको बहुत ईजी लैंग्वेज में दिया गया है। दूसरी बात, एनसीईआरटी को ध्यान में रख के बनाया गया है, इसलिए एनसीईआरटी की सारी चीज़ें आपको इस बुक में मिल जाती है, जो jssc cgl के लिए बहुत ही फायदेमंद है। तीसरी चीज़ यहाँ पे कि इस बुक में आपको जो क्वालिटी है पेज की, बहुत ज़बरदस्त क्वालिटी है, पढ़ने में अच्छा लगता है। वो कई बार होता है ना, नींद आ जाती है बहुत सारी बुक में, तो ये आपको बुक में नींद नहीं आने वाली, मज़ेदार बुक है, साथ ही साथ आपको पढ़ने में भी मज़ा आता है। तो हालांकि इसमें मुझे एक भी रुपया नहीं मिला है, ठीक है। हालांकि मैं बताना चाहूँगा ल्यूसेंट अपने आप में कमाल की बुक होती है, बट यदि jssc cgl के कंसेप्ट में आप लेना चाहते हैं तो मेरे ख्याल से आपको ये बुक जो है बहुत ही शानदार होने वाले क्राउन की बुक, तो आप इसको ले सकते हैं, बहुत अच्छी बुक है। तो इसके जो लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.